Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे VAGINAL INFECTION के बारे में और सीखेंगे कि किस तरह से हम उसके TREATMENT कर सकते हैं, कैसे VAGINAL INFECTION की कंडीशन को मैनेज किया जाता है और कौन से MEDICINES वगैरह को यूज़ किए जाते हैं VAGINAL INFECTION के अंदर। तो हिंदी में उसको योनि मार्ग का इन्फेक्शन कहा जाता है। तो ये होने के कारण क्या होते हैं, फिर उसके अंदर सिम्टम्स मतलब कि लक्षण क्या डेवलप होते हैं और कैसे हम ये कंडीशन का प्रॉपर इलाज कर सकते हैं, तो सीखते हैं डिटेल में ये VIDEO LECTURE में और जानते हैं about the TREATMENT and MANAGEMENT of VAGINAL INFECTION। तो expert lecture by AMAR sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being 2 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझते हैं concept about the VAGINAL INFECTION कि VAGINAL INFECTION एक्चुअल में क्या है। तो VAGINAL INFECTION मतलब कि जो योनि मार्ग का जो इन्फेक्शन हम कहते हैं। तो सबसे पहले आपको फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में थोड़ा पता होना चाहिए कि जो वजाइना या फिर उसके आसपास के जो अलग-अलग पोर्शन है, कि ये हो गया वजाइना का पोर्शन, फिर ये यूटेरस का पोर्शन है, यहाँ पे जो है उसको हम कहते हैं ओवेरिस एंड ये है फैलोपियन ट्यूब। और ये जो रीजन है उसको हम जो ओपनिंग होता है वजाइना का, सॉरी, अ, यूटेरस का जो ओपनिंग है उसको हम सर्विक्स वगैरह कहते हैं। और यहाँ तक जो है वो होता है वजाइना का पोर्शन। तो VAGINAL INFECTION में यूजुअली क्या होता है, तो जो वजाइना का जो पोर्शन है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होता है, मतलब कि सूजन आती है, और वहाँ पे आपको इचिंग जैसा भी होता है, मतलब कि खुजली आती है, सोरनेस जैसा फील होता है एंड रेडनेस। तो ये जो है वो प्राइमरी सिम्टम्स डेवलप होते हैं कि जब किसी को VAGINAL INFECTION होता है। And VAGINAL INFECTION can be cause by bacteria, fungi, parasite और viruses growing in and around your vulva and vagina. कि वुल्वा का जो पोर्शन हम कहते हैं एज वेल एज वजाइना का पोर्शन, तो वहाँ पे समझो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ हुई है, कि कोई फूक वहाँ फूक के कारण वहाँ पे इन्फेक्शन हो सकता है, बैक्टीरिया के कारण, अलग-अलग पैरासाइट्स होते हैं, वायरस वगैरह के कारण जो है वहाँ पे इन्फेक्शन हो सकता है। And infection of your vagina and vulva can cause the symptoms such as soreness, कि जैसे थ्रॉट इन्फेक्शन के अंदर थ्रॉट के अंदर जैसे सोरनेस जैसा फील होता है, सेम लाइक that वजाइना के पोर्शन में भी ये सोरनेस जैसा होता है।
इंटरनल में इंटरनली भी ऐसा होता है एज वेल एज बाहर के पोर्शन में भी होता है। फिर इचीनेस जैसा होना मतलब कि खुजली होती है और साथ में जो हम देखें तो अनयूजुअल वजाइनल डिस्चार्ज, तो ये तीन मेजर सिम्टम्स VAGINAL INFECTION के अंदर डेवलप होते हैं। तो ये होने के रीज़न समझते हैं कि कौन से अलग अलग रीजंस के कारण VAGINAL INFECTION हो सकता है। तो सबसे पहले तो बैक्टीरिया, तो बैक्टीरिया में भी बैक्टीरियल वेजिनोसिस करके जो बैक्टीरिया होते हैं उनके इन्फेक्शन के कारण कि अगर आपको ये बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हुआ है तो उसके कारण भी आपको VAGINAL INFECTION हो सकता है। फिर जो फंगाई हम कहते हैं उसमें भी जो कैंडिडा जो हम कहते हैं और जो यीस्ट के कारण जो इन्फेक्शन होते हैं वजाइना के अंदर, तो ये सबसे एक मेजर रीज़न बनते हैं VAGINAL INFECTION के लिए। फिर मोनिनियल वजाइनाइटिस जो हम कहते हैं, पैरासाइट्स के कारण कि जो ट्राइकोमोनास वजाइनालिस की जो कंडीशन होती है पैरासाइट्स के कारण। फिर वायरसेस भी अफेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस के कारण भी VAGINAL INFECTION होता है कि जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं एच एस वी। फिर दूसरा हम देखें तो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस एच पी वी है, उसके कारण भी आपको VAGINAL INFECTION हो सकता है। एंड पुअर हाइजीनिक कंडीशन, क्या प्रॉपर हाइजीन जो है वो मेंटेन नहीं करते वजाइना के पोर्शंस या फिर जो अब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हम कहते हैं तो वहाँ पे आप प्रॉपर हाइजीन कंडीशन नहीं मेंटेन करते तो भी VAGINAL INFECTION हो सकता है। And use of public toilet, कि कई बार पब्लिक टॉयलेट यूज़ करने से भी VAGINAL INFECTION होता है। और हिस्ट्री ऑफ यूटीआई, कि यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की आपकी हिस्ट्री रही है कि आपको पास्ट में यूटीआई हुआ था, तो यूटीआई के कारण आगे जाके कई बार जो है वो VAGINAL INFECTION होते हैं। तो आपको माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि पब्लिक टॉयलेट से किस तरह से हो सकता है। तो कई बार हम देखते हैं कि जो टॉयलेट्स होते हैं वो प्रॉपर क्लीन नहीं होते और बहुत सारे मल्टीपल लोगों ने ये टॉयलेट यूज़ किया है और उसमें से समझो कि किसी को ये VAGINAL INFECTION था और इनमें से कोई भी बैक्टीरिया या फिर फंगाई वायरस वहाँ पे जो वो टॉयलेट में प्रेजेंट थे और उसके कारण जो है वो आपको इन्फेक्शन हो सकता है कि प्रॉपर वहाँ पे हाइजीनिक कंडीशन मेंटेन नहीं थी, तो उसके कारण आपको भी वो इन्फेक्शन लग सकता है और ये रीजंस बनते हैं VAGINAL INFECTION होने के। फिर आगे समझे तो उसके सिम्टम्स, तो सिम्टम्स के अंदर हम देखें तो वाइट डिस्चार्ज जो होता है कि यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर साइड में देख रहे हैं कि जो इस तरह से वाइट डिस्चार्ज देखने को मिलता है और ये डिस्चार्ज में से जो है वो स्मेल आती है, फीसिस स्मेलिंग डिस्चार्ज जिसको हम कह सकते हैं, वो कई बार काफ़ी थीन रहता है, वाइट होता है या फिर ग्रीन या फिर समटाइम येलो बीस, की जो कुछ लोगों को येलो बीस टाइप का भी ये डिस्चार्ज आता है, ग्रीन जैसा भी आता है और काफ़ी थीन रहता है।
और वो काफ़ी बदबूदार रहता है कि जिसकी जो स्मेल है वो मछली जैसी स्मेल रहेगी, काफ़ी बदबूदार स्मेल रहेगी कि जिससे VAGINAL INFECTION जो है वो आइडेंटिफाई हो सकता है ये साइन एंड सिम्टम्स पर से भी। फिर देखें तो इचीनेस, तो ये तो कॉमन है, ऑलरेडी हमने ये डिस्कस कर लिया पॉइंट कि काफ़ी खुजली होती है आपको वजाइना के अंदर या फिर बाहर के पोर्शन के अंदर, बाहर के पोर्शन में भी। फिर वहाँ पे रेडनेस जैसा हो जाता है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है इनर लाइनिंग्स के अंदर, और कई बार बाहर के पोर्शन में भी आपको जो है वो सूजन देखने को मिलती है। फिर पेन होता है ड्यूरिंग द सेक्सुअल इंटरकोर्स, तो ये भी एक सिम्टम बनता है कि समझो कि सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के वक्त आपको काफ़ी पेन होता है, पेनफुल सेंसेशंस होते हैं, तो वो भी एक सिम्टम है VAGINAL INFECTION का। फिर पेनफुल यूरिनेशन, यूरिन करते वक्त आपको काफ़ी पेन फील होता है, बर्निंग सेंसेशन होता है, जलन होती है, तो भी एक सिम्टम होगा। And pain in lower abdomen और पेल्विस रीजन, कि पेल्विस के रीजन में आपको पेन हो रहा है या फिर लोअर एब्डोमिन के अंदर आपको पेन हो रहा है तो भी VAGINAL INFECTION हो सकता है। तो ये थे साइन एंड सिम्टम्स। अब उसका डायग्नोसिस कैसे होता है, तो एक तो फिजिकल एग्जामिनेशन से पता चल जाता है, फिर जब आप पेशेंट के साथ क्वेश्चनरीज करते हैं तो उसके साइन एंड सिम्टम्स पर से भी पता चलता है कि उनको VAGINAL INFECTION हो सकता है। फिर तीसरा कि मेडिकल हिस्ट्री, कि पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री किस तरह से है, कि उसको पास्ट में यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन थे या था या नहीं, तो उससे भी हम पता लगा सकते हैं। चौथा कि सैंपल ऑफ डिस्चार्ज और cell from vagina using a small round cotton bud, ये जो स्वैब जो हम कहते हैं कॉटन स्वैब, तो कॉटन स्वैब को जो है वो वजाइना के अंदर इंसर्ट करके या फिर उसके बाहर के पोर्शन से भी आप जो सैंपल्स कलेक्ट कर सकते हैं कि जो डिस्चार्ज है वो सैंपल कलेक्ट कर सकते हैं और उससे आगे माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करके चेक किया जा सकता है लेबोरेटरी के अंदर कि कौन से टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण जो है वो VAGINAL INFECTION हुआ है, कि उसका रीज़न कोई बैक्टीरिया है, कोई वायरस है, कोई फंगाई है या फिर किसी पैरासाइट के कारण ये इन्फेक्शन है, तो वो एग्जैक्ट रीज़न पता चलेगा। एंड कई बार जो है वो ब्लड टेस्ट भी किया जाता है, यूरिन टेस्ट भी किया जाता है। तो इस तरह से ये कंडीशन का होता है डायग्नोसिस। तो यहाँ तक आपने VAGINAL INFECTION समझो कि आइडेंटिफाई कर लिया, तो अब समझते हैं कि प्रॉपर उसको मैनेज कैसे करें। तो physical examination, sign and symptom, medical history, ये सभी से आपने डायग्नोस हो गए। तो अब MANAGEMENT, तो MANAGEMENT एंड TREATMENT के अंदर सबसे पहले है कि वजाइनल हाइजीन वॉश प्रिपरेशंस। तो यहाँ पे आप दो प्रिपरेशंस देख सकते हैं कि एक है we wash करके है और दूसरा ये इंटी वॉश। तो ये प्रिपरेशन स्पेशली जो है वो वजाइनल पोर्शन है, वहाँ पे प्रॉपर हाइजीन कंडीशन मेंटेन करने के लिए जो है वो यूज़ करते हैं कि प्रॉपर जो है वो वजाइना का पोर्शन आप अच्छे से इससे वॉश कर सकते कि एक या दो ड्रॉप जितना आप जो है वो पानी के अंदर डाल सकते हैं और वो पानी से अच्छे से जो आप वजाइना का जो पोर्शन है वो दिन में दो या तीन बार कि two to three times per day जो है इससे आप जो है वो वॉश करें तो उससे काफ़ी फ़ायदा होता है। Because ये प्रिपरेशन एक तो हाइजीन कंडीशन मेंटेन कर लिए है और ये क्या करेगा, एक तो हाइजीन तो प्रोवाइड करेगा और साथ ही साथ जो आपके सिम्टम्स है उनको भी रिड्यूस करने का काम करेगा कि आपको इचिंग हो रही है तो इचिंग ही वो कम करवाएगा, रेडनेस में भी वो हेल्प करता है। तो ये जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रिपरेशन है। तो आप दोनों में से जो भी आपको सूटेबल हो, वी वॉश सूट करता है तो वी वॉश यूज़ कर सकते हैं, इंटी वॉश सूटेबल हो तो इंटी वॉश, दोनों में से कोई भी प्रिपरेशन जो है आप यूज़ कर सकते हैं। बोथ आर सिमिलर प्रिपरेशन के दोनों के अंदर ऑलमोस्ट जो है वो सेम इंग्रेडिएंट्स वगैरह रहते हैं, तो दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर बात आती है MEDICINES की, तो ओरली कौन सा MEDICINES लें, तो ड्रग यूज़ ओरली, तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन है कि एक मेट्रोनिडाजोल ले सकते हैं, टिनिडाजोल, सैकनिडाजोल, निमोराजोल या फिर फ्लूकोनाजोल। तो इनमें से कोई भी एक, एनी वन, कोई भी एक टैबलेट, एनी वन कि समझे कि आपको फ्लूकोनाजोल समझे कि प्रिस्क्राइब की है तो फ्लूकोनाजोल के ये जो टैबलेट्स है वो वीक में एक ही लिए जाते हैं कि वन टैबलेट पर वीक। तो ये देखो उसके कंटेनर के अंदर भी पैकिंग में भी ये एक ही टैबलेट दिया हुआ है 150 मिलीग्राम का, और ये ब्लिस्टर में भी आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक टैबलेट वहाँ पे रखी है, मतलब कि पेशेंट को एक ही टैबलेट खानी है पर वीक। उसी तरह से मेट्रोनिडाजोल, तो मेट्रोनिडाजोल के अंदर यूजुअली जो है वो डेली लिए जाते हैं मेट्रोनिडाजोल के टैबलेट। फिर सैकनिडाजोल है, टिनिडाजोल है, बट अभी जो है वो सबसे इफेक्टिव हम देखें तो वो रहते हैं फ्लूकोनाजोल के। कई बार जो VAGINAL YEAST INFECTION होता है, फूक के कारण कई बार होता है, तो उस वक्त जो है वो फ्लूकोनाजोल के टैबलेट्स काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होते हैं, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर बात करते हैं कि दूसरे की जो इंट्रावजाइनली यूज़ किया जाता है कि वजाइना के अंदर ये मेडिकेशन इंसर्ट किया जाता है, तो उसमें सबसे पॉपुलर क्लोट्रामाजोल के जो वजाइनल टैबलेट्स आते हैं उसकी वजाइनल सपोजिटरीज भी होती है, और ये जो है वो आपको डेली जो है वो एक यूज़ करना है, daily one and insert at night, insert at night मतलब कि रात को जो है वो आपको ये इंसर्ट करना है एक वजाइना के अंदर, और टोटल सिक्स डेज़ के लिए। तो आप पैकिंग में भी देखो छः टैबलेट से दी गई है, तो छः दिन तक डेली एक टैबलेट को है वो रात को आपको वजाइना के अंदर इंसर्ट करना है। तो इस तरह से ज़ीरो ज़ीरो वन, और ये टैबलेट जो है वो ओरली नहीं खानी है, इंट्रा वजाइनली है, तो वजाइना के अंदर इसको आपको इंसर्ट करना है। फिर क्विनियोडोक्लोर करके भी आता है प्रिपरेशन, हेमाइसिन आता है, डाइहाइड्रोक्सीक्विन आता है एंड नेटामाइसिन।
तो नेटामाइसिन और डाईआइडो डाईआइडो हाइड्रोक्सी क्विन के आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वेजेसिन करके, तो ये भी सिमिलर प्रॉपर प्रिपरेशन ही है लाइक क्लोट्राइमाजोल के। क्लोट्राइमाजोल के को जिस तरह से आप इंसर्ट करते हैं वजाइना के अंदर daily one, same like that इसको भी आपको उसी तरह से यूज़ करना है। तो फर्स्ट चॉइस रहेगी आपकी ये क्लोट्राइमाजोल, कि क्लोट्राइमाजोल से समझो कि छः दिन में ठीक हो जाता है तो दूसरे कोई मेडिकेशंस यूज़ करने की ज़रूरत नहीं रहती कि एनी वन। तो यहाँ पे प्रायोरिटी बेस पे दिया कि फर्स्ट प्रायोरिटी पे आप क्लोट्राइमाजोल यूज़ कर सकते हैं, उससे नहीं होता तो ही क्विनियोडो क्लोर यूज़ कर सकते हैं, फिर उससे ना हो तो हेमाइसिन। But usually most of cases के अंदर क्लोट्राइमाजोल से ही ये VAGINAL INFECTION क्योर हो जाता है। फिर पोविडोन आयोडीन करके है, क्लिंडामाइसिन क्रीम और जेल वगैरह भी आप यूज़ कर सकते हो। और इवन जो क्लोट्राइमाजोल के वजाइनल टैबलेट है उस तरह से वजाइनल सपोजिटरी क्रीम वगैरह भी आती है, तो वो भी जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। और डेली जिस तरह से ये क्लिंडामाइसिन के जो क्रीम देख रहे हैं, क्लिंडामाइसिन एंड निकोटिनामाइड के जेल की जो डायरेक्टली आप वजाइना के पोर्शन के ऊपर लगा अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आप देखो सातवां ऑप्शन है क्लिंडामाइसिन के क्रीम या फिर जेल भी यूज़ करते हैं पेशेंट। फिर पोविडोन आयोडीन की जो बीटाडीन वजाइनल पेस्ट्रीज की हम बात करते हैं, इवन उसके जो है वो क्रीम फॉर्म में भी ये अवेलेबल होता है। बीटाडीन वजाइनल पेस्ट्रीज की तरह वजाइनल क्रीम भी आती है। क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट के जो जेल है, क्रीम वगैरह भी अवेलेबल होते हैं और उसी तरह से क्लोट्राइमाजोल की क्रीम भी अवेलेबल है, तो वो भी कई बार जो है वो यूज़ किए जाते हैं VAGINAL INFECTION के अंदर। अब आपके माइंड में एक और क्वेश्चन होगा कि समझो कि VAGINAL INFECTION प्रेगनेंसी के दौरान होता है तो कौन से मेडिकेशंस यूज़ करें। तो सबसे पहले रहेगा ये इंटीवॉश प्रिपरेशन खास, कि जैसे हमने आगे डिस्कस किया तो ये इंटीवॉश जो है उससे थ्री टाइम्स जो है आप उससे वॉश करें वजाइना को प्रॉपरली थ्री टाइम्स, किससे दिन में तीन बार जो है वो प्रॉपर वजाइना का पोर्शन जो है वो वॉश कर सकती है आपकी, जिससे प्रॉपर हाइजीन कंडीशन मिलेगी आपको। दूसरा जो है कि फ्लूकोनाजोल के टैबलेट ओनली वन, ओनली सिर्फ एक ही टैबलेट लेनी है और ये रहेगा वंस, एक ही बार आपको ये टैबलेट खानी है, फिर दूसरे वीक आपको टैबलेट लेनी है, लेनी नहीं है, ओनली फॉर वन वीक, एक ही वीक के लिए ये खानी है और ओनली वन टैबलेट। तीसरा रहता है कि ये क्लोट्राइमाजोल के जो वजाइनल टैबलेट्स होते हैं तो वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं और ये वजाइनली आप जो है वो इंसर्ट करते हैं, वजाइना के अंदर टैबलेट है तो टैबलेट इंसर्ट कर सकते हैं, सपोजिटरीज आपके वहाँ पे अवेलेबल है तो सपोजिटरीज यूज़ कर सकते हैं। तो कि ये एंटी फंगल रहता है, एंटी ट्राइकोमोनल रहता है, तो ये काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। एंड वन टैबलेट जो है वो आपको इंसर्ट करनी होती है पर नाइट।
तो इसका मैंने आगे भी आपको दिखाया था कि ज़ीरो ज़ीरो वन के आप जो है वो रात को है वो स्पेशली उसको इंसर्ट करेंगे। और चौथा, अगर आपको टैबलेट सूटेबल नहीं रही है तो उसके ऑप्शन में और है कि टैबलेट और क्रीम, तो क्रीम भी आप सेम जैसे टैबलेट जो है वो इंसर्ट करते हैं उसी तरह से ये क्रीम जो है वो आपको वजाइना के बाहर के पोर्शन में एज वेल एज अंदर की ओर जो है वो आप उसको जो है वो लगा सकते हैं। तो ये इससे ही आपका VAGINAL INFECTION मिनिमम छः दिन के अंदर जो है वो क्योर हो जाएगा ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी. अगर फिर भी वो क्योर नहीं होता तो प्रॉपर फिर आपको आगे दूसरे ट्रीटमेंट्स भी करवा सक करना ही पड़ती है। तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE about the VAGINAL INFECTION. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.